आज जो है बिल्कुल बेसिक से बच्चे कल का छुटावा पार्ट करेंगे आज हम लोग कल थुआ से पार्ट छोड़ दिया था मैं जान भूज करके कि ताकि घर पर रिविजन करना और आज एक नया पेटर्न दे रहा हूं सुरू आज से बिल्कुल जीरो से कि जहां कहीं भी ची जाता है है आज से पढ़ना सुरूंफ आज ही पहला कफार। अप्र करती है कि आज से पेल डा करो कि सारे बच्चे क्लास में बेच आए कि सारे बच्चे आफ कर दिया है और देखो Tony's chemical दिया था हमने तो पिछले कल ज दिरूर देख ना ठेखना ठीक है पिछला क्क्षि को जरूर देखना आप सब लोग ताकि आपको यह लगे कि सर उस पीछे बाला में क्या हिंट की हैं सबसे पहला चीज बेटा यह है कॉंसेट समझो कि इंगली सिखने का क्या कॉंसेट है तो हमने पिछले क्लास में दिया था कि भाई प्रेजेंट है पास्ट है फ्यूचर है त प्रॉट में फ्रॉच में जीन्स में अच्छा ठीक है लाइक किया तुमने ठीक हरो तो सारे बच्चे पहला क्या करो राइक करो ताकि मुझे अच्छा लगे तुम क्लास्मों में आयो हूँ है अच्छी बात अब देखो यह कॉंसेप्ट लाह हमने कहां थेंज कि सबसे पह बड़े में लोड़ सर था वो चार बर्स लुगा थार लन्य, चार बर्स कर लिगा था वह सोचो कि जो प्रब यह रहा है वह भी ली तर सका पर चांगे बहुत अछा लगता है susड़ा है मुझे मजाया और उसी परकार फोन आयए 80- cm kg वह ने कहा कि बेटा अब क्लास बहुत अच्छा है जुग जुग जी ओ और ऐसे जो कमेंट आते हैं ऐसे जो मेल आते हैं मैं धन्न हो जाता हूं और पुरे हिंदुस्तान में जो कृष्टी फैलाने काम में कर रहा हूं उसमें मुझे आपका सजोग चाहिए युकि मेरे दम प आपको दिजिए और उसमें पर दोड़ो और दस के साथ मिल बैठके प्रहो चुग प्रहाई कहते हैं कि एजुकेशन या बिद्या माटने से बढ़ता है तो मैंने आपको दिया आप दिजिए और उससरा सब को सबस्क्राब करागर के मेरे साथ बैठके पढ़िये क्लास मु जैसे वह घातना किस टाम होऊ तो मैं आज ठ्वासा मुद esté वह concept अगे बहता हूं तो time良é को तीन्तरे को धियान देना time फिरेंट कि डूसरा पास्ट ।ीखै और धेसरा फ्यूचर का ठीक है अब ध्यान देना यह कोई प्यक्ति आज से कल से पल्टी मार रहा हूं तो कि मैं चाहता हूं जो कल पढ़ लिया होगा कल का मतलब कौन सा ग्रास टाइम एंड टेंस का पार्ट वन पी ए आर्टी पार्ट वन देख लेना और आज पह रहा हूं पार्ट टू ठीक है तो 11ere को फिलास टीन पार्ट टार्वां कि आया थतू आज पर 10 तैम इन तरह का बुलो ऐसे हम एसे हैक हां चैन्स का मतलब होता है वर्व क्या होता है वर्ब और वर्व दो ही है वर्व कितना है दो है एक प्रेजेंट और एक पास्ट थीक है फ्यूचर नाम का वर्व फूर्व वो कुछ होता ही नहीं है, ताइम तीन है, कैसे जैसे मैं अभी पहा रहा हूं, तो प्रेजेंट कॉन्टिवर्स, कल पहा था ना, पास्ट, ठीक है, कल पहाऊँगा ना, फ्यूचर, तो जो टाइम हम बात करते हैं, बच्चे, सारे बच्चे, लाइक कर ले एक बार, सारे बच सारे बच्चे मेरे हैं, सारा पूरे हिंदुस्तान में समझता हूं कि मेरे बच्चे हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, सब गुरूजन हैं, तो मैं चाहता हूं कि पूरे हिंदुस्तान में करांति काम करूं, और हर लोग को, अगर मुझसे सिखने को मिलता है, तो मैं चा ила कुछा दिखाताए संटेंश के मीनिंग को दिखाता है कि यह परेजेंट है कि पास्टरी फ्यूजार राइट और तैंश जो है तो प्रेजन्ट और पास्त हमने कल वाले वीडियो गाया था जारूर देखना बे southern पार्ट OUS इसका पूरा प्रेजन्ट क में दिया था और पूरा इसकी अधितर की बात कर रहा हूं अभ मैं प्ऱूचर का तो, future, तो अचो की बात का रहे शुचर कन तो, आपने और फूचर टेंस नहीं होता तो, कैसे काम होगा वे आभी तो, Mundi टेंस परेसंट प्सुचर कौutष इस एक टोटनला क कोई खूल जागा तो आस सब्सक्राइब एक काम करते हैं बच्चे तो वह होता क्या है वह होता है फ्यूचर का फ्यूचर प्लान कि हार बच्चे फ्यूचर का कोई भी काम होता है आप बोलो तो बढ़ा जो ख़डा तुम एक कदम भी आगे ब्रहाते हो ना This is a plan क्योंकि बीना plan के तुम एक कदम भढ़ा ही नहीं सकते आगे नहीं सरब मैं तो बेधर्ग चलता हूं तो कभी-कभी बेधर्ग चलते हो बेटा तो एकसिडेंट होता है के नहीं होता है तो माइंड और बॉडी में कंट्रोल नहीं रहता तो एक्सिडेंट होता है चाहे चलाओ साइकिल चाहे चलाओ कार चाहे चलाओ बाइक चाहे चलाओ पैदल यानि आप अपने पैरों के माध्यम सुझे चलेंगे न तो माइंड और बॉडी पैर का कंट्रोल एक साथ नहीं है तो एक्सिडेंट हो जा कैसे सर बताईए जैसे मालो तुम चल रहो पैदल अचानक से बाइक हुम से गुजर गया क्या तो जान में जाना आया ऐसा पता है क्यूं था क्यूं चल तो रहा से रोट पे लेगि तुहरा माइंड कहीं और था समझ पा रहो तो दोनों का कंट्रोल च तो इंग्लिस का फ्यूचर समझ में आपको आपको आजाए गा एक फिक्स और यक नॉट जैसे मैं कल प्रहाऊंगा मैं कल प्रहाऊंगा तो भाई मैं टीचर हूं अनाउंच करूंगा थम्रे लगाऊंगा स्टाप निकुत करूंगा चार अस्टाप और लगाऊंगा तब जिसे आपको पहाने के लाइब में 10 वह स्टाप लगते हैं तो लाइब चल रहा है पर कम चल रहा है और आप कल पढ़ेंगे इसकी कारेंटी नहीं है क्यों तुम्हारे पास खुजू हो गाई नहीं प्रहोगे बुखार लगे, माता एंड़ नहीं प्रहोगे, इसकूल खराब हो गया वह काम जो 90% हो करके ही रहेगा और वह काम जो 10% होता है उसे हम कहते हैं not fix क्या कहते हैं भाई not fix ठीक है एक action हो गया fix और एक हो गया not fix तो fix जो होता है बेटा इसे कहते हैं simple present tense क्या कहते हैं simple present tense और जो action not fix होता है उसे कहते हैं simple future tense अब इस बात को जो छोटा बच्चा है वो कैसे समझेगा भाई हमने कहा fix है हमने कहा not fix है तो जो action fix है उसे कहते simple present tense और जो action fix not fix है उसे कहते simple future tense अब इस दोनों का हम समझें कैसे तो fix का मतलब हुआ present not fix simple future कैसे अंतर अब सुनों को और से मैंने आप से पूछा sentence कि प्रधान मंत्री कल पटना जाएंगे प्रधान मंत्री कल पटना जाएंगे आप मुझे बताइए कि यह action fix है कि not fix है मुझे बताइए यह train दस बजे जाए आप सोचना आप जो देख रहे हो कोई गुरुजन भी होंगे कोई मेरे हमों दोस्त भी होंगे कुछ बच्चे भी होंगे आप सब सोचो को और से यह train 10 बजे जाएगी हम बोलते है ना ऐसा बोलते हैं कि यह train 10 बजे जाती भाई जाएगी आज जाएगी ना यह aero plane आठ पटना जाएंगे कर लहाबाद जाएंगे तो आप मुझे बताओ कि सारे action fix है या not fix है तो आप ही कहोगे नहीं सर ट्रेन 10 बजे जाएगी फिक्स है वो ललका सोच रहा है कि भाई ट्रेन बजे अगर लेट हो गई तो सर तो क्या तुम लेट मानके चलते हो नहीं ना तुम म दस बजे का दस प ministry जाएगी और तुम अगर तुम लेट से निकल गए या क्या तुम घर से सँच लने तोी 12 घ्या खुल जाएगी तो नहीं ना तुम निकलते हो क्थे नौ बजे तो आज मैं आपको रिबन होगा कि और जाता है कि मैं आपको शखाने के लुदू है यह उक्ता हो भी पूरी टरीके से वह सुखा दिया जाए यह एक लिकिन और धी पूरियोग्मधऎ एप को कि भुआत करें करांट कारी एप नाम भी क्रांति है धर्मेंधर सूटीकरी है और 이 आपंस कि अधी उस प्लेट करोझ कर आप नशे लिए हैं अप कि इंडर मैं सब्सक्राइब काुझा आप के लिए आपने दिल्या के प्रहुग। जब अरदस्त बेच्ट के आपके लिए, सिर्फ आपके लिए, ठीक है, तो क्या कहा, फ्यूचर प्रान एक्षन, फिक्स है तो 90% नॉट फिक्स, सिंपल फिक्स, अब कैसे, अब मैं बोलूँगा, तुम कल प्रहोगे, नॉट फिक्स, ठीक है, जो एक्षन में पुरा देश सामिल हो, जिस एक्षन में हर लोग का इन्वाल्मेंट हो, लोग जानता हो, उस एक्षन को हम कहते हैं फिक्स एक्षन, उसके टेंज का नाम होता है, सिंपल प्रेजेंट टेंज, याद रहेगा, और वह एक्षन जो not fix हो, जिसके होने के चांस तरफ बढ़ा रहा है, वह भी सकता है नहीं भी हो सकता है, यह 50% chance हो और 10%, मालो 50% chance होने को हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, अधल में लटका हुआ हो, उसे कहते हैं, simple future tense, चाहे गागेगी हो, चाहे गागेगी नहीं हो, ट्रेन जाएगी तो ट्रेन विल नहीं होगा, वो ट् गोस्ट पतना टुमोरो, है ना, या विजिट्स पतना टुमोरो, तो यहां ध्यांद नहीं बिटा, कि PM की बात हो रही है, वो fix है, इसलिए simple present tense में है, इसलिए V1 या V5 का प्रयोग करेंगे, और जो not fix होता है, उसके साथ हम will या shell का प्रयोग करेंगे, will shell प्लस भर्व का first form प्रयोग करेंगे, ठीक है, इस तरह से प्रयोग करेंगे, तब मामला खुल कर सामने आएगा, तब जाए concept में होगा, fix है, और not fix है, यहां तक बात समय आपको आगया है, तो यहां देखो, हम आगे बढ़ते हैं, इसलिए हमने आपको सुझाने के लिए, बच्चों को देने कहते हैं, simple future, अब जहां मन मर्जी ना चलता हो, उसे कहते हैं, simple present, जैसे train दस बे जाएगी, मेरी मर्जी नहीं है, तो present हो गया, मैं कल train से जाओंगा, मेरी मर्जी है, ना जाओं, तो हो गया simple future, तो वहां कलम खरे देगी, इसका अंग्रेजी बना आप लोग, फटाफट, व अगला कोशन, हम सोचेंगे, जल्दी से, हम सोचेंगे, इसका अंसर क्या होगा, फटाफ़ बोलो, जवाब दो, ठीक है, हम सोचेंगे, क्या बनेगा, क्या बनेगा, हम सोचेंगे, क्या बनेगा, वी शैल, ठीक, अगर देखो, वहां कल तुम्हारी सिकायत करेगा, वहां कल तुम्हारी सिकायत करेगा, इसका बनाई है, क्या बनेगा, ठीक है, वहां कल तुम्हारी सिकायत करेगा, जल्दी से क्या बनेगा क्या देखो he will complain against you he will complain against you तो वह कल तुम्हारी शिकायत करेगा he will complain against you अगरा है मैं नो बजे की गाली से पटना जाओंगा क्या बनेगा इसका जल्दी से बोलो मैं नो बजे की गाली से पटना जाओंगा जवाब दो फटा फट मैं नो बजे की गाली से पटना जाओंगा बोलो इसमर मर्जी एक नहीं है तो बनाओ ना प्रैक्टिस साथ साथ करो बिटा प्रैक्टिस साथ साथ करो मैं नो बजे गाली से पटना जाओंगा जल्दी से इसका अगरा देखो दुख सुक में आपका साथ देगी फटा फटा फट्ट् जबाब नहीं आ राजी बच्चे वा दुख सुख में आपका साथ देगी, क्या बनेगा? She will stand by you सुख दुख में आपका साथ देगा Stand by you Through thick and thin तो क्या हो गया? सुख दुख में साथ देगी अगला बट क्या है भाई? वा बैठ रही होगी सिवाइब देखो फि कांटिन्य स्टेंस हो गया फिूचर जो फिट्र में नह 같습니다 रहे होगे रहे होगे वह बैठ रही होगी किया भुनारuse इसको शिभल में सिटिंग सिबल भी सिटिंग अगर देखो वे यहां रुक रहे होंगे वे यहां रुक रहे होंगे बनाइश जुफल पर त्यस जाएश कि क्या देखा हमने वे यहां रुक रहे होंगे क्या बनाएंगे स्क्रम लोग वे यहां रुक रहे होंगे जल्दी से हो गया देवी अस्टेइंग हेर अगरा देख जवाब क्या हो सकता है तुम फिल्म देख रहे होंगे फटाफट मैं जवाब जाना चाहतू आप लोगों से बटा फटाफट जवाब दीजी तुम फिल्म देख रहे होंगे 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 फटाफट जवाब दीजी इसका क्या बनाएं यू विल वी सिंग दा फिल्म यू वी वाचिंग दा फिल्म कु वाचिंग द SM भो लो वाचिंग aja रहा कि प्रेय को सरी चाहिब में जबाब नहीं मिल जवाब नहीं मिल र्टेहां और जबास कR दो क्या हो रहा है कुम आब hard can catch रहा है कंटिनिउ रही होगी शीला होकी शीक्षा कंटिनिवार हुगी सलीपिंग शीला विल भी स्लिपिंग जवाब अच्छे शनिया रहा है मुझे फराव दो आज घंटी बजा रहा होगा वह आज घंटी बजा रहा होगा क्या बनाएंगे लेकिन जवाब दो फ्राफट अब देखो फ्यूचर परफेक्टेंस वह एक्षन जो फ्यूचर में समाप्थ कि अध़र कुटा होगा है फीवचर में जब परफ्रट होता है तो डवल गण judgments फ्या चूप बात कर better Gustless All802 झायसे मेरे जाने से पहलेड जाने से पहले ट्रेन जारा जॕ कि होगी होगी एको आदिरम limited पने हैं आ interpre tar fix मेरे खानां से पहले वह द्युने से रहते हैं आ जहां मेरे खाने से पहले वह जा चुका होगा तुम्हारे आने से पहले न怎么 Jeżeli There A कि इसको रिद नहीं व्यू पढ़是的 रीज़ी सेम है रिग रीड iberेड ठिक है अगला बढ़ है हम मामला सुल जार कि वों गें जळीज ओपका नंबर ऐए रिट्स युटर्न की हिए अब कर नंबर है प्र हम चलेगी इसके पिछले क्लाश जुड़ा हुआ है दोनों को पहज़ लेंगे आपका basic हो जाएगा कौन को सा पिछले जो पहया पार्ट वन पार्ट वू उसमें प्रजेंटेंट पास पहया आज होगा future दोनों को मिला लोगे perfect हो जागा तिमने क्लास जहां परहते हो बेसिक में यहां आपका ड्वांस भी दे दिया तक शमझ में आपको आजागा ठीक है अगर देखिए हम मामला सुझाच को होगे लिए अगला कहता है संतोस अपनी आतरा समाप्त कर चुका होगा संतोस अपनी आतरा संतोस विल है फिनिश्ट इस जरनी अगला कहता है है वह स्टेशन पहुंच चुका होगा वह स्टेशन तोस्टों को का होगा लिए रिट दो स्टेशन विल्हैंगी पर्फर्डि दर स्ट्रेस्ट है यहां परिस्ट दर फेलैंदेमर्च आप यहां यहां szczegól पर्फेट परफर्लाठी लाँ जसे जोड़ा हूँ विल सेल है प्लस भी थ्री और भी फोर के साथ भर प्लस एस अदरबर जोड़ा है क्या वह तुम्हारे आने से पहले अपना काम समाफ्त कर चुका होगा या कर चुकेगा तो फ्यूचर परफिक्ट कोई भी होता है परफिक्ट तो दो कलाउस का होता है इसको ध सजय उब कर चुका होगा या कर चुकेगा ठिक है तो ही विल तो ही विल हैब प्निफ्ट HIS बर्क विफोर यू कम, जै क्नृल्च वाज रहिया तो जबकर दो कलाउस होता है एक काम अधूरा होता है तो ही विल है pride फिनिश्ट इस वर्क बिफोर यू उर्प मेर आने से पहले वह अपना पार्थ याद कर चुका होगा, पार्थ को क्यों लेशन, मेरे आने से पहले, वह अपना काम, अपना पार्थ याद कर चुका होगा, मेरे आने से पहले, ठीक है, दो क्लाउस, ध्यान दीजे गोर से, कि she will have learned her lesson before, before दो क्लाउस जोड रहा है, I come, तो before I come, दो क्लाउस, क्या क्या इसने जोड दिया, तो जब दो क्लाउस जोडता है न, तो यहाँ यहाँ एक ठेंस का प्रियोग करते हैं, पर्फिट का, चाहे वह पास्ट पर्फिट हो, चाहे वह फ्यूचर पर्फिट कॉंटिन्यूस, मैं आपसे एक सिंपल सा बात करूँ, future perfect continuous का value खत्म हो गया ठीक है बहुत कम इसका यूज होता है इस टेंस का यूज ना के बराबर होता है से रहा होगा से रही होगी से रहे होंगे बोलते हम लोग हिंदु में जैसे वह दस बरसों से पढ़ रहा होगा वह चार बरसों से अब भाई एक तो future है उपर से 10 बरस जोड़ रहे हो उपर से 5 बरस जोड़ रहे हो उपर से जनवरी कह रहे हो तो एक तो पहले ही future है कलपना उपर से 10 बरस भी लगा दिया बहुत पार हो ना तो future perfect continuous का प्रयोग खतम हो गया एक अधर किया since का प्रयोग future perfect continuous में कभी नहीं करते since के बदले में from का प्रयोग करते हैं और for यहां आता है तो for और from दो बड़े हाते हैं since का प्रयोग कभी यहां पर नहीं होता है इसको ध्यान रखिएगा ठीक है taking a bath for four hours पासना पार हो ना तो future perfect continuous का sentence सब खतम हो गया कई दों से खुषिया मना रहे होंगे क्या बोलेंगे they will have been making merry for many days ठीक है सिखा पांच दिन से खाना पका रही होगी सिखा will have been cooking food for five days ठीक है अब देखो मैं बात किसी कर रहा था यही एप है यहां पर YouTube है हो सकता है समझ में आप काम आ रहा हो हो तो बच्चे हो या फिर आप इसको ध्यान से नहीं देख पा रहे होंगे continue बढ़िया से पढ़ना है आराम, आराम से पढ़ना है, slow motion पढ़ना है तो इस आप को डाउलोड कर लो मैं नहीं करना तो मैं दो बाद यह एक क्लास का continue free दिया हुआ है उस से तुम देखो बारवे से बैच होगा और इसको रेटिंग जब अच्छा लगे शालगा तो वास पाइस टार रेइतिग कर द करना कि एक दो तीन चार पांच और इसको बढ़ी हां सा करना फिर मुझे बताना कि एप कैसा लगा और क्लास करना इसको ठीक है यहां दिखना उसके बाद एही बैश है देखो इंग्लिस फांडेशन बेसिक बैश ए टू जेट मतलब आज कल जो डाउड किया ना रोज देली क सब्सक्राइब का मेरा इंप्रूब हुआ है तो मैं चाहता हूं कि आपका नंबर हो एक बेसिक से पढ़ हो और इस एप को डाउड करो ताकि इस एप को पढ़ने के बाद यहां देखिए अगर आपको पास टाइम नहीं है जल्दी पढ़ना चाहते हो फास्ट्राइब कोर् पूरे हिंदुस्तान किताब करांती फिला रहा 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 है इस नबर दख लो अभी कॉल करो एक नमबर देखो कल सुबह कॉल करना यह बारह किताब आपको मिल रहा है जब आप लोग एडिमिसन न तो किताब काम आएगा बेसिक से बारह किताब का सेठ है जो आपके लिए ठीक है एक कॉल नमबर दिया किताब के लिए फेस्बूक इंस्टाग्राम जुरू फोलो करिए साथ पढ़ने के लिए और टेलिग्रम जो पहाता हूं यहां डाल देता हूं तो इसको फोलो करिए ठीक है अब इसके साथ साथ एक किताब और है जो सिर्फ एमेजॉन मिलेगा एलो बूक और सुपर फास्ट अस्पोक इस बनाया गया है वह कैब आपको चाहिए तो जरूर पढ़िए इसको आप जरूर लगिए कहां से मिलेगा अमेजॉन फिलिपकार्ट से एक है रेड़ बूक यह भी किताब धर्माल मचा रहा है बेस्ट चिलर में इसका नाम समिल है यह है। यह किताब स्राल इंग्लिस साइध आप नहीं मिल रहा होगा यह यह ऑड़िट हो गया होगा तो एक बार इसको देख लीजएगा यहापको मिल रहा है मिल ला नहीं ही जोरूर पर ठेक है यह किताब पतायां दियो हमने आपको अप्लस फोन नम्बर इस पे कॉल करो इस पर क्लो करो, इस वाटसब भी करो, और जब तक call नहीं उठाता है, तब तक call करते रहो. जब तक call नहीं उठा है, call करते रहिए, call करते रहिए, बाच होती होती रहेगी. ठीक है, ये नमबर आपके लिए है, और कोई भी दिखकत हो life में, तो इसको डाउलोड करो और पढ़ने का प्रयास करो धर्मेंट सर डेली आएंगे लाइब आपको पहाते रहेंगे शिखाते रहेंगे रहेंगे ठीक है अब मैं निकाले नहीं पर दो पाट दे दिया अगला पार्ट मैं सोच रहा हूं कि वह ऐसा बेसिक लेकर आँ ताकि बच आदमी दो क्लास में खतम कर दिया क्यों भाई क्योंकि अगर 20 क्लास पहाँगा ना तुम हो जाओ यहां पता क्यों क्योंकि आपको आपको स्बुक चाहिए वो कैप काम चाहिए तेंस का महत्व क्या वो चाहिए हर चीज कराऊंगा तो इसके लिए टाइम चाहिए इसके मैं चेहता हूं कि आप डॉट युकप करी लो। और उहां पहले ख्लास देखो। इस पर खर्च करो, यह माइंड है। माइंड पर खर्च करो, इस पर खर्च कम करो, कोई चलेगा। इस पर खर्च करो, धुआधारियों खर्च करो. मतलब गर्मी में रह लो लेकि दिमाग पर खर्च करो लोकि दिमाग अगर बढ़ गया ना तो ट्रस्ट में तुम भी ध्वान स्वात्म हो जगा बता तुम तुम आगा लगा देगा तुम्हारे पस कलाकारी आजएगा जब दिमाग बढ़ेगा ना तो भाई सहाव तुम क्या करमात नहीं कर देगा तुम सब हीरा हो डाइमंड हो तुम सब तुमको पॉलिस की जरुवत है तुम सब चमक जाओगे एक बार इंगलिस का कोर्स कर लो कहां पर करांदिकारी एप पर जागे पहले देखो वहाँ कैसे पहा रहा हूं किसे पहा हूं कितने systems पहा रहा हूं subject क्या है, verb क्या है, letter क्या है clause क्या है, लिखते कैसे हैं, शिक्हते कैसे हैं बासंच पहरो न, तो एक बार वहां जाकर पहूं और देखो कि धर्मेशा पहाते कैसे हैं YouTube एक एड का जर्या है जिसके माध्यम से आपको मीला की धहिमें सानामा को ब्यक्ती है लेकि एप जो है वो सिखाता है बहुत समझ पारो लेकि मैं फिर आपको दिलें पहुंचे से प्रास करता हूँ कल और मज़ेदार क्लास लेकराता हूँ एक पढ़िया क्लास लेकराता हूँ सबको शेयर करो कल मिलते है तुफानी क्लास ठीक है एक अदभूत क्लास में और कल जो सिखाऊंगा ना पक्काय की मानो कि आपको मजा आने बाला है जबर्दस तरीके से ठीक है तो इंगली सिंगा तरीका कल पताऊँगा आपको सारे बचों को बाबाई टेक क्या गुड नाइट हैवा सुट ड्रेम सारे बचे बहुत प्यारे हैं लव यू बहुत अच्छा लगा आप सब के साथ प्रहा करके पता है बीना प्रहाय मुझसे रहा नहीं जाता मैं आप लोगों को देखने के लिए ना बेचे मैं सोचता और रात तो समय से होगा तो नो बसता है मैं फटा फटा आजाता हूं आपके लिए और शिकान के प्यास करता हूं सारे बचों गुड नाइट गुड नाइट बच्चे बहुत अच्छा कल मिलते हैं आप से ठीक है बाबाई टेक क्या